आप सबी मित्रों का अपने इस YouTube चैनल पर हार दे स्वागत और अविर्णन करता हूँ मित्रों नमस्कार मित्रों मैं उपस्थे तूँ देखिए आप सबसे विशेश बारता करने के लिए बारता का सुछ तक बता हूँ थम्मनेर बता हूँ उससे पहले आपसे निवेदन करूँ कि जो मेरी चैनल को पहली बार देख रहे हैं वो कृपिया सबस्क्राइब करें और अगर आपको अच्छा लगता है वीडियो तो लाइक तो बनता है ना लाइक करें अपने दोस्तों में शेयर करें जिससे उनको भी ला मिल सकें और देखें नोटिफिकेशन में अगर ओल सेलट कर लेंगे न तो मेरे अगले वीडियो की सूचना सुता ही आपके अकाउंट में पहुंच जाएगी और जाते जाते हैं आप कमेंट में जो लिखना चाहें लिखिए कोई कमेंट देना चाहते हैं बुराई करना चाहते हैं तारीफ करना चाहते हैं, छोटा मुटा सवाल भी है अगर आपका पूछना चाहते हैं, तो देर सब्सक्राइब मैं जवाब देने कोशिश करूँगा, तो मित्रो आप कुछ नहीं पूछना चाहते हैं, कुछ नहीं लिखना चाहते हैं, तो महागड़ेश आए नम्मतो लिखिए हैं, यह भगवान गड़ेश का आचिवादा पूछ अड़ू मिलेगा, अब देखिए मेरा थम्मनिल क्या है, मैं आज क्या चर्चा कर रहा हूँ, देखिए अब यह पहली जनवरी को नई साल सुरो हो रही है, और नया सप्ता सुरो हो रहा है, सौंबा, तो पहली जनवरी से साथ जनवरी तक, पूरा सप्ता है पहला, उसका भविश्पल कैसा रहेगा, मेश राशी से लेकर मीन राशी तक, यह साल का पहला सप्ता कैसा जा तो दो दो चोटी राशीिक कर भाशी के लिए पहले में कोचे बताऊं कि लगतलों करक राशी है कोई ग्रिण नहीं order чис कोई ग्रे नुखे के पांश-घ्र। में शुक्र अपुद्य बेठे हुए हैं, छट में वाव में धनु राशी में सूर्य मंगल हैं, साथ में वाव में मकगर राशी कोई गरे नहीं हैं, आठ में वाव में शनी बेठे हुए कुमर राशी में, नमें वाव में बार्मी राशी में राव बेठे हुए हैं, और तस म जन रसी वहांगे तो हो दो होग iste क्लाशता उनदरद के लिए एक जनतरे लद्न हम को आइंगे भाव में mwegen चार जनतरे जनतरव में तुल राशी में सक्ता का इंत होते होते हैं साथ जर्वियों को चंद्रमा आ जाएंगे पंचमभाव में पंचमभाव का मतलब ब्रश्यक राशी जहां पर के दिखे शुक्र बुद्ध पेटे हुए तो यह चंद्रमा का गोछर रा और बागी घ्राउं का गोछर के हिसाब से कर्ग राशी के लिए सक्ता कैसा बढ़ता देखिए चंद्रमा में जैसे मैंने पताया है एक जन्मजी को धन्भाव में होंगे धन्भाव में शिंग राशी में तो धन्भाव में चंद्रमा से बैठेंगे और धन्भाव से अस्ट्रम को देखेंगे अस्ट्रम में विप्रीत बनागे शनी बैटे हुए कुमराजी में जबरदस्त, शनी की दरस्ती चंद्रमा पड़रागे, चंद्रमा की शनी की साथ साथ होने से बिज दोस्त बनता है, जो के थोड़ा सरीर को कष्क देता, लेकिन धन भाव में धन्तो आने आना है, धन भाव से चंद्रमा सब्ता के प् लेकिन थोड़ा स्वास्त पर ध्यान देना हो गया भाई, हाला कि शनी उच्छी के हैं और विप्रित राजयों बना के बैटे हो गया है, फिर भी थोड़ा सारीजिक कष्ट, थोड़ा सा लोग लेक्स में, पेन, कमर में पेन, ये सब हो सकता है, आँखों में पीडा हो सकती है तो उसके लिए थोड़ा सत्तर करें भई, शारीजिक स्वास्त का ध्यान किएगा, दो-चार जन्मरी को चंद्रमा भागे भाव में आजाएंगे, भाग भाव दिश्ची डालेंगे, तो राहु के साथ-साथ भागे बर्दन भी होगा, जितना परश्यम करेंगे उतना ही ल और ब्रस्पती की दिश्ची आप पड़ेगी, तो शुकवाव में ब्रस्पती अच्छनमा भी दिश्ची पड़ने से गज गेसी राजयोग बनेगा, उसकी बने से सुकसाथनों की ब्रदी होगी, जो भी सुकसाथन आप सोच सकते हैं, सब आपको मिल जाएंगे, भूमी, भवन, बान, गाड़ी, बंगला, जो आप लेना चाहते हैं, इस समय ले सकते हैं, कार शेत्र में ब्रस्पती खुद बेटे होएं, तो व्यापार में या नौकरी में जो भी आप करते हैं, पूरा तरक्की का योग है, सब पाके अंत में साथ जिनवरी को पांच में हाउस मे जैंगे, जा बुद्ध और शुक्र के साथ जन्द्रमा बेटेंगे, ब्रस्पती आप लोगी है, तो शुक्र अपनी ने, ब्रसपती में में दर्ची में ब्रस्पती को देखाँ हैं, तो अर्ब बही धन्तけて का भाव हैं, तो पूरा रह करते हैं, यो पसक्ते हैं घृता से धन मिलेगा आपको ब्यापार से मिले ट्रेडिंग से मिले भाई बेरों से मिले लोट्री से मिले शेयर मार्केट से मिले कहीं से मिले जो भी धनाने के सोर्स है सब जगे से आपको धन की प्राप्ट्री होगी सूरी मंगल छटे भाव में देखिए और बार में पर दशी जाल मंगल व्यापार के लाव देने वाले हैं विदेश में आपको सम्मान मिलेगा आपको सम्मान प्राप्त होगा और अगर आपने कोई जाने आपको मैं सम्मा तो में तो करग राशी के लिए इस सब्ता काफी अच्छा है, और भी ज़दा अच्छे चाहते हैं करना, तो करग राशी के स्वामी चंदरमा हैं आप, बगवान शिव की उपवासना कीजिए, बगवान शिव का अभशे कराईए, तो बगवान शिव भी खुश होंगे, और चंदरमा ब बगवान शिव के मस्तक में बराशते हैं, अब चंदरमा भी प्रसंद होंगे, तो आपको कर राशी वादों को और बिशेश लाव होगा, अब मेत्रों में अगली राशी में बढ़ता हूं, अगली राशी कों से है, सिंग राशी, तो सिंग राशी के लिए नमर पास राश अख़े वाव होए, कने राशी में, तीसे भाव में तुल्ह राशी है, कोई फर नहीं है, चोठे बर बाव में बरश्टिक राशी है, जाष्यो क्रॉपते पैटे हूए, पांछ में बाव में धनुर राशी में सूर्यमंगल पैटे हूए, च्टे बाव में ब देकें कोई ग्रहे नहीं है मकर राशी है है साथ में बाव में कुम राशी में श्लनी बैठे होये है unifiedות in नमें वाह में ब्रसपति बेर सब्दित равно कि बाहु में कि यह धीन नहीं कोई ग्रहों उल्य स्भी आखाकु और तो में निखा पेखिएगरा को वन्हें तुमाबेर미्य कड़the पात राव से दर्श्टॉंग है और पांच शे तारीक में चंद्मा आजाएंगे तीसरे भाव में तुला राशी में और सब्ता कान्त होते होते साथ देन वजी को चंद्मा आजाएंगे बिर्श्यक राशी में जहां शुक्र और बुद्ध पैठे हो हैं तो यह चंद्मा का अब देखे श्रिंग राशी के लिए जैसा मैंने बताया कि चंद्मा सब्ता के प्रादम में लगन में होंगे श्रिंग राशी में पहली जन्वरी को और दिर्शी पड़ेगी सेविंध में कुम राशी में शनी पर तो थोड़ा सा देखिए सेहत के हिसाफ सब्ता ठीक नही उदर विकार हो सकता है और देखिए थोड़ा दा मन की शांती के लिए भी थोड़ा योग और ध्यान तेदा हल्की भुल्की एक्सरसाइज भी करें यह जरूरी है क्योंकि चंद्मा आपके लगन में है पहले तारिक कोई और शनी की दिर्शी पड़ रहे है दो चार जन्व यहांगी, धन का आगे महां तो तो पैंच दर दरीकों चंद्मा तीसर वाह में आजएएंगे और नाइन-तिसे थे कि भागी वाह में ब्रैस्पति बैठ्रे हुएं, जो ब्रैस्पति देखेंगे पंद्रमा और पड़ेगी और ब्रैस्पति भागी-बत्र्दी रहा है, ना होगा कि लभकारी यात्राइं है भाली आपको अपने काम के लिए छोटी मोटी यात्राइं करम पर सकती इंद्रेश्पति भहत के साथती दके लगन पर थरबी दस्यू पढ़ने से लेंगा आटे भाव पढ़एगी और पॉंरेध सर्ट पर मिले बहुत ट शुर्थ Pular और आपके लगन पर मतलब के शरीश में पढ़ रहे हैं। 서necki पर्सथी 日मत rich बहुत जादा धार में पुजा पाथ का और चाथ ही साथ देखे रायु की भी देखे फोर्थ भाव में द्रस्री पढ़ रही है रायु की भी द्रस्री पढ़ने से कहां पर म्रिष्च्ट ग्राशी में फोर्थ आउस में तो राव की दशी पड़ाई यह शुक्र पर और बुद्ध पर शुक्र अब जोगत दोनों ही राव की अथ्चे मित्व है तो राव और शुक्र बुद्ध सुख भाव वेठकर कि आपको सुक्न शाथनों की ब्रद्धी कर आ रहे हैं किक मकान ले सकते हैं आप जिस इस्तिव तो परे, जो भी चाहें, सुकं सात्णों को ले सकते हैं, सुकं सात्णों की ब्रददी करा सकते हैं. भूमी, बवन, बंकला, गारी और सुकं की शेजिक चीन. जो भी आपको. राजनीती की शेथिमें बे कला प्लाव मिलेगा. यानि आप MLA हैं तो मंत्री बन जाएंगे, मंत्री हैं तो अच्छा टिपामर्ण बन जाएगा, मतलब जो भी कुछ है राजनीती में आपको उच्छ लिला मिल सकता है, किसी भी देखिए परवार के सदस्य की बेरे से मांचिक तनाव हो सकता है, राहू की देखिए दूति भाव पर भी है, राहू की देखिए 1,2,3,4,5,6,7,7 लाहू की दूति भाव पर है, धन भाव पर, तो जहाँ पर केतु बैटे हुए हैं और चन्दमा मिल जाए ते तो धन का तो राहूना धन पर भी कृपा की, और देखे सूर्य मंगल नायंत धनु राशी में है जहां प्रश्पति की दस्टी पढ़ेगी नवी दस्टी भाग बाव से तो सूर्य मंगल को यानि राजा और सहना पत्री को गुरु देखेंगे पंचम बाव में तो पंचम्बाव में आपके संतान को अच्छा लाब मिलेगा संतान की तरक्की हो सकती है संतान सक्षा के शेत्र में अच्छा नाम कवा सकती है संतान के प्रेक्षाव में अच्छे अंक आ सकते हैं कहीं संतान आपकी कोई प्रिचो की प्रेक्षा में संबलत हो रही है तो सेले पतेसीपष डही है तो सिंग राजी वालों के लिए नहीं सब्ता सब्सक्रा निया अच कि ल्युक्त को जर्फाना जड़ाना झाप करेंट भूद T पर देनमा उसके लावा हनुआ तलिशा का पाठ सुन्दर कांड का पाठ यह सब भी बहुत जरोर हैं से आपको लाब मिलेगा अगदी राशी पर आणाओ राओं वो राशी कौन सी है कन्या राशी तो कन्या राशी के लिए जो कुंडली है उसमें देखिए पहले भाव में ल चोधे भाव में देनम राशी में सूर्य मंगल हैं पांच में वाव में कोई ग्रह नहीं हैं छटे भाव में कुम राशी में सनी हैं सात में वाव में राव बठे हुए मीन राशी में आठ में वाव में ब्रस्पती हैं मिर्स राशी में नमें वाव में कोई ग्रह नहीं दस चार में चंद्रमा लगण में आ रहेंगे केत्ू के पास और पात शे तारीकों रहेंगे धन्भाव में चंद्रमा साथ तारीकों इन्हें सब्ता की अंत होते होते, थर्ड हाउस में रहेंगे जहां बुद्ध और शुक्र बैठे हुए है तो यह राज चंद्रमा का ग्रेवोचा और कन्या राशी के लिए चंद्रमा मैंने बताया पार्ट तारिक ट्वेल्थ हाउस में है और शिक्स्त में दिर्शनी है तो शनी की दिर्शी पड़ता है यह च चंद्रमा की तिकि शनी के शिक्स्त में होने से कोई शत्रु आपको नुक्सा नहीं पचा पाएगा क्योंकि शत्रु हंता योग है और कोड कठेरी में कोई आपका केशन लाया तो सबलता मिलेगी चंद्रमा दो चार जनमरी को देगे लगन में रहेंगे तो स्वास्त भी ठ अन्ति भिलेगी कोई क्लेश नहीं होगा ना शारीश नहीं मांसे क्लेश दामबद जीवन भी ठीक लेगा क्योंकि चंद्रमा की देश्टी पर नहीं है पर थोड़ा तो राहू भी बेठे हुए आपका तो ग्रहन दूस लग रहा है राहू के ओने से थोड़ा सा थोड़ा दामपत जीवन में आता है कि कोई संदेव पैदा रहो कोई ऐसा काम न करें आप जो संदेव पैदा हो और राहु देखिए ऐसे हैं कि आप सोच बहुत दूर दूर तो होगी आप कुछ का कुछ सोच रहेंगे तो दामपत जीवन में पता लगा के पता नहीं कहां से कहां तक और शूच पहुँंचगी आपकी और छंधमा भी दस्तीप पड़ रही है तो मन पर छंधमा का राज होगा तो उसमां यह होगा कि अपस में एक ब्रक्ति बोलेगा तो दूसरा पहला चुप रहते कैं तो वो चुपको रहना जो है आप आप अपस में बिरक्ती सी परदा हो ज करती है मान सिफ़ सांती मिलेगी की चंद्रमां देखिए पांच इछा जन्वरी को धनवाव में आ जाएंगे और यह त देखेंगे ब्रैस्पश्फवालों को धन का आगमेन च्छा रहेगा परवार में शुक शांती रहेगी शप्ता की अंत्में चंद्रमा थर्ड हाउस में बुद्ध शुक्र केपास आ जाएंगे तो धन की परिश्थ्रम से धन प्रापत होगा फिर धन के मालिक शुक्र है जित जितना प्रश्नम करोगे जितनी भाग बोर करोगे उतना इधन मिलेगा भाग बरधन दो होगा कि वाक बाग बरश्टी परद की दिद्ध होगी और देगे ब्हूमी पुत्र मंगल सूरि के साथ बैठ करके सुख की बर्सातों करेंगे करें हैं सरकारी कामों से लाब मिलेगा नोगिर कि शेत्रा में तरक्य मिले सकती है प्द, प्रढश्ट्रा द्रश्री दिश्री Прेंवा दिस्जट्री मृत ब्र।ром आतनों की बृद्धी भी हो गी है और ज्यादा लाप चाहते हैं आप करने राशी वालों तो आप भी भगवान सिफ की उपासना करें भगवान सिफ को बेल पत्र प्र प्र पागेरा फल चड़ाएं भगवान सिफ को दुख से इसनान कराएं काले तिल चड़ाएं शेयत आते तो मा गड़ेश आयना नमा लेगे तो बगवान गड़ेश का आशिरवाद जरू मिलेगा तो मित्रों अब मैं यहां बिज़ा लेता हूं आगे आऊंगा तो फिर अगली राश्यों के चर्चा करूंगा नमस्का